Hello students, आप सभी का सवगत है हमारे इस YouTube चैनल पर और आप सभी का सवगत है डोरी मौन सर की Math Special Class में आज हम लोग Directed of Education, ठीक है, के छेतर की दिल्ली मतलब, दिल्ली की जो आपकी वक्स्टीट है, कारपत्री का संक्या 40 के बारे में बात करेंगे, ठीक है, Mathematics सब्जेट की ये, Class 7 की आज की डेट 20-12-2021, यहाँ पर बिटा आपको अपने टीचर का नेम लिखना है, चलिए, चालू करते हैं सकारपतिका को, और आपको बता दूँ, आप सभी बहुत सारे प्रैसेस हमारे चैनल पर जीते हो, और कैसे इसका मतलब क्यों होता है, साइड, एंड, साइड, ठीक है, इसका मतलब क्यों होता है, साइड, एंड, साइड, एंड, साइड, इसका मतलब क्यों होता है, साइड, एंड, साइड, ठीक है, इसका मतलब क्यों होता है, साइड, एंड, साइड, ठीक है, इसका मतलब क्यों होता लीजेगा इसके बाद क्या बुलागे मेंसन एंडर दा टाइप आप ट्रेंगल यू सी ओन रोड साइट साइन फॉर एक्जामपल पैस्टरिंग क्रॉसिंग साइन तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ यह साइन इसको बना लीजेगा उसके नीचे लिख दीजेगा ठीक है आप ट्रेंगल किस टाइप का ट्रेंगल है यह फिर मैं बता दूंगा महीं पर तो बटा या क्या है ठीक है यह एक और मैं चाहिटा क्लक है लेट्रल ट्राइंगल ठीक है तो पहले इसको बना लेना इसका नीचे लिखना this sign is the type of triangle which is equilateral triangle तो मैं बताता हूँ आपको वो लिख लो इसको बनाने के बाद क्या लिखोगे this sign is is equilateral equilateral type is equilateral type of triangle अगे देखे क्या दिया गया है यहाँ पर बिटा triangle की spelling लिखिए मैंने ठीक है आप नीचे मैं लिख देता हूँ आपको देखना रहा हो थो ठीक है चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया है तो आगे बिटा क्या दिया गया है आपको चेक करना है set square को geometry box में और write down करना है कि वो किस type का triangle है तो बेटा set square कैसा होता है तो बेटा इसमें लिखो ठीक है on the basis थर्ड वाले में लिखना है on the basis या on the based या the based on यहां लिखो the based on लिखो बेटा लिखो the based on side set of square set of square is isocellus triangle ठीक है बेटा इसको लिख लेना इसके बाद क्या हो जाएगा fourth वाला question sum of angle तो वो कितना होता है triangle का 180 degree होता है ठीक है आगे चलिए देखते हैं क्या दिया गए इसमें बोला गया है let's understand the construction of triangle ठीक है of two angle and length between them ठीक है आपको दो angle और एक length उसके बीच की दी गई हो सबसे पहले एक tip है कि आपको draw sketch हमेशा draw कर लेना चाहिए चलो यहाँ पर आपको दिखेगा कि construction में क्या दिया गए construct of triangle when measure of two angles and length between them are given ठीक है तो कैसे construct करोगे for example जैसे एक triangle एप x y z अगर इसमें देखो x y का है 6 cm है x y sorry z x y कितना है 30 cm और x y z जो है 100 degree का है तो यहाँ पर आप देखोगे पहले इसमें क्या है सबसे पहले हमें draw करना चाहिए एक rough sketch को जो की measure किया हुआ हो ठीक है तो rough sketch को आप draw कर लो ठीक है पहले इसका इस तरीके से होगा उसके बाद step by step हमें क्या करना चाहिए काम करना चाहिए जैसे draw करो एक x y जो कितनी हो बिटा x y 6 cm कियो उसके बाद हमें क्या करना है draw करना है क्या एक x से एक ray draw करो जो क्या px को make करे 30 degree की with xy ठीक है एक x से ray draw करो जो px बना है ठीक है with xy एंगल उसका कितना 30 degree हो ठीक इसके बाद आपको क्या करना है इसके बाद आपको एक y से ray draw करना है जो y q होगी जिसका एंगल कितना होगा 100 degree होगा ठीक है और वो क्या करेगी 100 degree का होगा अब यह दोनों अगर match आउट नहीं हो रहेंगे तो हम क्या करेंगे इसके बाद देखो क्या लिखा है यहाँ पर Z has lies on both ठीक है Z जो है वो दोनों पर lie करेंगे और यह PX ठीक है PX और जो है PY YQ जो है दोनों का जो point होगा intersecting वो क्या होगा Z होगा और इस तरीके से ही complete हो जाएगा चलिए पहला question देखते है इसका क्या दिया गया है ठीक है पर इसके पहले एक चीज़ देखो है आपर क्या लिखा गया है think whether you can draw and construct angle ठीक है A B C which B is 110 degree and C is 80 degree and the length between and the length between of the side is 7.2 cm justify your answer ठीक है आप कहां पर draw करोगे कैसे draw करोगे तो we use property हम इसमें कौन सी property रुखेंगे we use ठीक है ठीक है प्रॉपर्टी ठीक हम प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे प्रॉपर्टी A S A कौन सी A S A ठीक है और उसके बाद क्या करेंगे इसको justify करेंगे justify कैसे करेंगे सबसे पहले हम क्या करेंगे देखो यहापर क्या लिख है first we draw our raw is case ठीक है figure 1 यह सब आप लिखोगे इसको लिखने के बाद क्या करोगे देखो यहाँ पर जो है जो है आपका ये कितना हो जाएगा बिटा ये हो जाएगा 110 degree का ठीक है इसके बाद ये वाला जो आपका angle हो जाएगा ये कितना हो जाएगा 80 degree का ठीक है और इसके बाद ये जो यहाँ पर point है ये कितनी है हमारी तो ये 7.2 है तो इसे 7.2 लिख दो ठीक है अब इसके बाद करेंगे ठीक है यहां पर देखो हमारा सी था यहां बी था तो हमने कहा कि हम क्या करेंगे हम सी भी लाइंड डॉइंगे जो कितनी होगी जो की होगी हमारी 7.2 सेंटीमीटर की तो यहां लिखो सी और यहां लिखो बी और यह कितनी होगी 7.2 होगी इसके बाद क्या करना है हमें at point, हुम जो c point है, वहाँ से एक radio करेंगे जो क्यों होगी cp होगी, जो क्यों होगी बेटा, cp होगी और वो कितने की होगी, वो बेटा होगी आपकी, फिक है, 80 degree की, कितनी होगी, 80 degree की होगी, जो क्या बनेगी, जो होगी हमारी किस पर, cb पर, ठीक है, तो जो होगी हमारी कहाँ पर CB पर होगी और ये क्या हो गई बेटा ये आपकी हो गई देखो B ये हो गई C और ये हो गई P ठीक है और ये angle कितना होगा यहां का 80 degree का हो जाएगा ठीक है इसके बाद क्या करोगे आप अब उसके बाद देखो B से आपको क्या करना है एक BQ ड्रा करना है ठीक है या BQ आप ड्रा कर लो जो make करेगा हमारा angle कितना 110 degree का किस के साथ बिटा है CB के साथ ठीक है किस के साथ बिटा CB के साथ अब ये चीज़ आप कहाँ पर देख सकते हो diagram 4 में देख सकते हो ये वाली क्या हो गई Q हो गई 110 cm की ये हो गई आपकी B line ठीक है और ये हो गई C ये कितना बन रहा है 7.2 ये P जा रहा ही है और ये कितनी बन रही है 100 degree की बन रही है इसके बाद क्या करेंगे अब Z जो लाई करेगा वो लाई करेगा हमारा किस पर हमारा लाई करेगा आपका C P पर ठीक है और किस पर लाई करेगा आपका B Q ठीक है बोथ पॉइंट लाई करेंगे और इंटरसेक करेंगे जिसके बाद हमारा डाइगराम क्या बन जाएगा हमारा डाइगराम A B C बन जाएगा ठीक है जो हमारा डाइगराम क्या बना देगा ABC कहने का मतलब ये क्या है ठीक है Z Z की जिगे पर यहां A ले ले लेना ठीक है Sorry जिगे पर A ले लेना ठीक इतना याद रखना तो ये जो A है यहां पर लाए कर जाएगा और ये इस तरीके से एक डाइग्राम बन जाएगा जो हमें चाहिए था ठीक है चलो आगे आते हैं पहला कुपसन देखते हैं क्या दियागा हमसे बोला गए एक construct करना है आपको ठीक है गिवन क्या है एंगल ए हमारा 60 डिगरी का है और दोनों को क्या करना है 60 और 30 डिगरी के एंगल को हम क्या करें दोनों को क्या कर देना है बिटा 5.8 की दूरी से मैच आउट कर देना है ठीक है 5.8 A B होगी तो देखो बिटा हम क्या करेंगे सबसे पहले A B हमारी 5.8 की है सबसे पहले हम डॉर करेंगे एक rough sketch जैसा कि इसमें बताया जाता है तो यह देखो आपको rough sketch दिख रहा है ने इस rough sketch sketch में यहाँ A लिखो यहाँ B लिखो यहाँ पर C लिख दो ठीक है और यह क्या हो जाएगी 5.8 हो जाएगी यह 30 डिग्री हई है इसको 60 डिग्री का कर लो ठीक है इसको 60 डिग्री कर लो 60 डिग्री आप अंदर वाला ही लेना ठीक है 60 डिग्री क्या हो जाएगी यहाँ पर आ A, B को जो क्या हो बिटा जो कि क्या हो A, B को ड्रा कर लो जो कि आपकी हो कितनी 5.8 की ठीक है यहाँ A, B को क्या करना है A, B ड्रा करो जो कितनी हो 5.8 cm हो तो यहाँ लेखो A, यहाँ लेखो B, यहाँ लेखो 5.8 cm इसके बाद तीसा देखो क्या है अब क्या करो A से एक रे बनाओ जो कि आपकी क्या हो AX या AP मान लो है ठीक है जिसका एंगल कितना है 30 डिगरी है और किस पर है बिटा ये AB पर है ठीक है किस पर है AB पर तो ये A हो गई ये B हो गई और ये AP बन गे कितनी 30 डिगरी की इसके बाद बिटा आप क्या करोगे आप देखो step number 4 पर अब क्या करो B से ठ ठीक है जो कितनी हो हमारी जो 60 डिगरी की हो किसके साथ जो 60 डिगरी हो हमारी AB के साथ ठीक है तो अब दूसरा देखो यहाँ पर यहाँ पर क्या करोगे यहाँ पर आप यह 60 डिगरी की एक डे बन ओगे ठीक है यह 30 की बन गई यह 60 की बन गई ठीक है यह क्या हो गई X हो यह हमारा B point हो गया यह P हो गया यह हमारा Q यहाँ पर आपको दिख रहा है यह यहाँ नहीं रहेगा रुकुम यह जो है यहाँ नहीं रहेगा ठीक यह जो आपका चला जाएगा बिटा ठीक है इस जिगे पर Q आगे देखिए क्या दिया गया है ठीक है आगे देखो इसमें हमसे बताये गया है कि यहाँ पर C है वो लाई करेगा हमारा किस पर A P पर वो लाई करेगा हमारा किस पर B Q पर ठीक है और दोनों एक दूसरे को इंटरसेक करेंगे कहाँ पर जाकर C पर और diagram हमारा क्या बन जाएगा ABC triangle complete बन जाएगा जो हमको required था ठीक है इसको बना लेना पूरा अच्छे से ठीक है इसके बाद देखो बिटा अगला खोशन क्या दिया गया है तो बच्छो आगे देखो क्या दिया गया है हमको construct करना है एक PQR जिसमें PQ हमारी 5 cm होगी PQR जो होगा वो हमारा कितना होगा 105 का और जो आपका आपका जो बिटा ये है ठीक है मतलब QR ठीक है वो हमारा कितना होगा बिटा वो हमारा होगा यहाँ पर जाके 40 degree का ठीक है अब हमसे देखो यहाँ पर एक हिंट दिया गया है recall the sum angle sum property अब angle sum property को recall करके पहले इसमें हम sum निकलेंगे तो देखो सबसे पहले तो इसका solution करना जरूरी है ठीक है तभी इसको rough sketch पर हम draw कर पाएंगे बिटा वनना नहीं कर पाएंगे तो सबसे पहले हम solution करेंगे solution कैसे करेंगे सुनो अच्छे से देखो हमारी triangle की property क्या होती है the sum of triangle ठीक है PQR जो PQR triangle है उसका sum कितना होगा 1803 degree होगा ठीक अब इसमें देखो angle Q ठीक है plus angle R plus angle P जो है हमारा वो कितना है 180 degree का है angle Q कितना है हमारा तो Q देखोगे 105 angle R 40 है और angle P हमें पता करना है ठीक इतना note down करो जल्दी से note down करो बिटा ठीक है जल्दी से आपने note down कर लिया होगा चलिए यहाँ पर आते है 145 plus angle P बराबर कितना हो गया 180 हो गया angle P हमारा यहाँ से कितना निकल आ बिटा angle P हमारा 180C minus 145 निकल गया और यहाँ से कितना आ गया जाके 35 degree آ गया देखा angle P हमारा कितना आ गया 35 degree आ गया अब हम कर लेंगे इसका solution देखो कैसे solution करेंगे अब angle P हमारा 35 है में PQR बनाना है क्या बनाना है PQR बनाना है तो देखो ये सब तो बिटा आप लिख लो गया I think ठीक है मैं आप roughly आपको ये वाला जो है roughly समझा देता हूँ देखो PQR कैसे बनाएंगे आप पहले PQ line डॉक कर लेना ठीक है जो की कितनी होगी 5 cm की होगी P हमारा कितना है 35 है तो इसका मतलब मेरा P कुछ ऐसा जा रहा होगा ठीक इस तरीके से जा रहा होगा इसके बाद जो angle हमारा क्या है कौन सा इसके बाद angle देखो हमारा ये जो Q है ठीक है ये कितने 105 डिगरी का तो 105 कुछ ऐसा भाग रहा होगा बिटा 105 इस तरीके से आएगा ठीक है अब देखो ये वाली जो लाइन है ठीक है रुको मैं बताता हूँ ये कुछ ऐसी जा रही होगी और क्यों हमारा हलका सा ऐसा जा रहा होगा ठीक अब इस पर पॉइंट एक मान लो आपने ले लिया होगा ए इस पर एक लिया होगा बी ठीक है और जो पॉइंट हमको चाहिए ठीक है अब आर क्या है एक मान लो आर इस पर यहाँ पर लाए कर रहा है और यह अपस में इतना हो जाएगा 40 degree का हो जाएगा और यही diagram आपको बनाना है ठीक है इंस construction कैसे लिखना है अब इपर आपको दो diagram समझाए आए तो इसमें आप समझ लिख लेंगे ठीक है तो आगे आपकी वक्सीट होती है इसमाप आपको वीडियो कैसे लगी comment करकर बताना वीडियो लाइक कर दो